Good morning everyone, मैं मैं सली एंजो रचिंग मेरे कलोनी क्लासेज आज दो ऐसे शब्दों की बात करूँगा जिसे आपने गलत सुना भी है, गलत बोला भी है और आप तो जानते हो कि जो चीज़ आप सुनते हो वही आप बोलते भी हो कभी आप कोशिश नहीं करते की सही में जो मैं बोलता हूं वह सही है भी या नहीं भी चार्ज एक प्रकार से आप कह सकते हो जू आप पैसे वैसे मैं यह देते कुछ वह Texas नहीं होता है मैं उमीद करता हूँ कि आगे स अप उसएanten-बोलोगे और फीस कहें कि अंग्रेजी की टांगेस आप नहीं तो रहोगे आप उससे यह कहें दुसरे बट की बात करें तो आपको मैं बता दूँ कि एक प्रेपोजिशन है ओ एफ और फिर है एक ओ डबल एफ आप दोनों को ओफ ही बोलते हो यानि फाका साउंड देते हो लेकिन मैं आपको बता दूँ कि वो फाका साउंड दोनों में नहीं है जिसमें सिंगल एफ है न वो अव है और अमेरिकन इंगलिष की बात करोगे तो अमेरिकन इंगलिष में उससे अव बोलते है और बिटिस इंगलिष में आव बोलते है और आप जानते हैं कि हम लोग बिटीस को ज़्यादा फॉलो करते है तो मैं भी आपको सज़िस्ट कर Lawn Gast just करोंगा कि आप औव ही उसमें आप चेक कर लेना या कोई भी अच्छी से dictionary हो आप उसे consult कर लेना वो होता है ओव या American में अव आफ नहीं होता ओफ कौन होता है ओडबल एफ इसे आप ओफ बोलते हो तो मैं उम्मिद करता हूं कि आगे से ये दो गलतियां नहीं करोगे आप फीस नहीं कहोगे ठीक है और दूसरी चीज कि आप ओफ को आफ नहीं बोलोगे अव बोलोगे मुझे उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो वीडियो को शेर जरूर कर देना बाकी उन लोगों तक पहुचाना जिनको ऐसी वीडियो की जरूरत रहती है और जो करके जरूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आप सब का दिन बहुती शुब हो मंगल में हो पीसफुल हो